राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। होई माता का व्रत सतारह अक्टूबर को सोमवार वाले दिन है। जिन औरतों के संतान नहीं होती, वो होई माता का व्रत करती हैं और जिनके होती है, वो भी अपनी संतान की रक्षा के लिए, उसकी लंबी आयु के लिए, संतान की सफलता के लिए व्रत करती हैं। ये व्रत सारा दिन निर्जल रहकर किया जाता है और इस व्रत में भी सुबह चार बजे उठकर सरगी खाई जाती है। सरगी में कुछ भी खाया जा सकता है और फिर उसके बाद कथा सुनकर चाय या दूध या फलों का रस चार बजे ले सकते हैं और उसके बाद सात बजे जब तारा निकलता है तो तारे को देखकर तारे का पूजन करके होई माता का व्रत खोला जाता है और उस वक्त भोजन किया जाता है। इस व्रत में भी लहसुन प्याज नहीं खाया जाता और होई माता की पूजा अपनी संतान की सफलता के लिए की जाती है। माता को आटे और गुड़ से बनी मठियों का भोग लगता है और चावल भी बनाकर माता को चढ़ाए जाते हैं और कोई भी साबुत अनाज की दाल बनाकर माँ को भोग लगाया जाता है और साबुत ही चीज़ बनाई जाती है, जैसे कि साबुत मूंग, साबुत उड़द, चने, राजमा, कोई भी दाल बनाकर, पर वो लहसुन और प्याज के बिना होनी चाहिए। माता का भोग लगाया जाता है, हलवे का भी भोग माता को लगता है और हलवे से ही तारे का पूजन किया जाता है। फिर जो माता के भोग की थाली होती है, वो किसी कन्या को भी दे सकते हैं या किसी ब्राह्मणी को या मंदिर में दान कर सकते हैं। इस तरह से होई माता का पूजन किया जाता है। जिन लोगों को पुत्र की कामना होती है, वो होई माता का व्रत करते हैं और जिनके संतान होती है, वो भी संतान की लंबी आयु के लिए होई माता का व्रत और पूजन करते हैं। बोलो होई माता की जय।